ठग तो आपने बहुत देखे होंगे, लेकिन आज हम आपको ऐसे ठग से मिलाने जा रहे हैं जिनकी ठगी के तरीके ने पूरे पुलिस विभाग के ही पसीने छुड़ा दिए। ये मामला छत्तीसगढ़ के बालोदा बाजार का है, जहां पर पुलिस ने फर्जी चरित्र प्रमाण पत्र बनाने वाले गिरोह का भंडाफोड़ किया है। इस गिरोह के सदस्य बेहद ही सफाई के साथ SP से Authorized letter head पर चरित्र प्रमाण पत्र बनाया करते थे और इसकी फीस थी सिर्फ 500 रुपए। इस काले कारोबार का खुलासा उस वक्त हुआ जब एक शख्स सिक्योरिटी के गार्ड की नौकरी के लिए जरूरी चरित्र प्रमाण पत्र के लिए इस गिरोह के लोगों के संपर्क में आया और उसने उससे 500 रुपए लेकर 5 मिनट में ही चरित्र प्रमाण पत्र व्हाट्सएप पर भेज दिया। इस प्रमाण पत्र में थाना प्रभारी की जगह SP का उल्लेख था, साथ ही गोल सील भी लगी हुई थी। शक होने पर फरियादी ने इसकी शिकायत पुलिस से की और उसने पूरे मामले का खुलासा कर दिया।
हाँ, कुछ दिन पूर्व चौकी लवन थाना कसडोल में एक प्रकरण आया था, जिसमें कि जो कुछ युवा है, कुछ बेरोजगार युवा जिन्होंने नौकरी की चाहत रखते हुए कहीं अप्लाई किया था, वहाँ से उनको चूँकि उनके पास कैरेक्टर सर्टिफिकेट, चरित्र प्रमाण पत्र नहीं था, तो उनको किसी का नंबर प्राप्त हुआ कहीं से और उस पर संपर्क करने पर उनके द्वारा फ़ोन पे के माध्यम से 500 रुपये देने पर तत्काल एक घंटे के अंदर चरित्र प्रमाण पत्र प्रदान कर दिया जाएगा, ऐसा करके जानकारी मिली थी। तो उन्होंने तीन बेरोजगार युवकों ने उसमें 500-500 करके 1500 रुपये दिए थे और उनको तत्काल एक घंटे में मोबाइल से बनाया हुआ चरित्र प्रमाण पत्र बलौदाबाजार पुलिस अधीक्षक कार्यालय द्वारा बनाया गया ऐसा फर्जी प्रमाण पत्र उनको व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त हुआ। जब बलौदाबाजार पुलिस को मुखबिर के माध्यम से मालूम पड़ा कि ऐसा एक गिरोह सक्रिय है जो कि फर्जी चरित्र प्रमाण पत्र बना रहा है, तो हमने तत्काल कार्रवाई करते हुए प्रार्थी को बुलाकर उनको समझाया और उस पर अपराध दर्ज करके दोनों आरोपियों को गिरफ्तार किया है और जानकारी ली जा रही है कि इस प्रकार से कितने लोगों को बेवकूफ़ बना करके उन्होंने पैसे उनसे ऐंठे हैं और दोनों लोगों को आरोप गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया रिमांड पर। वर्तमान में मैं आपके माध्यम से सभी युवकों को, सभी साथियों को बताना चाहूँगा कि चरित्र प्रमाण पत्र बनाने का एकमात्र जो केंद्र होता है वो पुलिस अधीक्षक कार्यालय होता है। आप पुलिस अधीक्षक कार्यालय में स्वयं जाकर भौतिक रूप से उसके लिए आवेदन कर सकते हैं, या अन्यथा जो पुलिस का वेबसाइट है, छत्तीसगढ़ पुलिस का वेबसाइट है, उस पर भी बहुत आसानी से आप अप्लाई करके चरित्र प्रमाण पत्र प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए कोई शुल्क देय नहीं होता है। तो मैं आप सभी से अपील करना चाहूँगा, कृपया ऐसे फर्जी लोगों से सावधान रहें और नियमतः कार्रवाई करते हुए चरित्र प्रमाण पत्र प्राप्त करें। धन्यवाद।
फिलहाल आरोपी पुलिस की गिरफ्त में है, उनसे पूछताछ का दौर भी जारी है। पुलिस को उम्मीद है कि मामले की जांच में कुछ ऐसा भी सामने आ सकता है जो फर्जी दस्तावेज से जुड़े किसी बड़े मामले का खुलासा कर दे। पंजाब केसरी के लिए अशोक टंडन की खबर।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई video की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये video Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।